नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। और <clears throat> आज का जो वीडियो है वो उन लोगों के लिए है जो लोग कुंडली देखना चाहते हैं, जो ज्योतिष सीखना चाहते हैं, पर अभी उनको कुंडली देखना नहीं आता। आजकल कुंडली बड़ी आसानी से इंटरनेट पर बन जाती है, एस्ट्रोसेज साइट है, बहुत सारी साइट हैं। तो बहुत से लोग इस बात के इच्छुक हैं कि वो कुंडली देखना चाहते हैं, ज्योतिष पढ़ना चाहते हैं, पर अभी उनको कुंडली देखना नहीं आता है। तो उनके लिए ये वीडियो है कि कुंडली देखें कैसे, हमको कुंडली कैसे देखनी चाहिए। उस तरह से नहीं कि कुंडली कैसे सही देखनी चाहिए, बस शुरुआत के लिए थोड़ा समझ में तो आए कि भाई है क्या रखा, कहाँ क्या लिखा है, इसका क्या मतलब है। तो जब आप <clears throat> किसी ज्योतिष साइट पर जाएंगे तो आपको अपना नाम लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, टाइम ऑफ बर्थ लिखेंगे, एग्जैक्टली जो आपका सही है, अपना स्थान लिखेंगे और उसके जो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड जो होते हैं, जो बताते हैं कि वो स्थान कहाँ पर है। तो उसके बाद आपकी ऐसे कुंडली बन के आएगी, इस तरह की कुंडली दिखाई देगी। ये नॉर्थ इंडियन कुंडली है, तो मैं उसी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि अगर एक साथ कई कुंडलियों के बारे में बता जाए तो फिर जिन लोगों को नहीं आता उन्हें कंफ्यूजन जरूर हो जाएगा, क्योंकि शुरू में ऐसा होता है। एक्चुअली कोई चीज़ कठिन नहीं होती, जो आपको आता है उनके लिए तो बहुत आसान है, जिन्हें नहीं आता है उनके लिए वो कठिन है। जब उन्हें आ जाएगा तो उनके लिए भी वो आसान है। अक्सर चीज़ें इसीलिए कठिन होती हैं क्योंकि आती नहीं है। तो आप भी सीखिए और आपको भी पूरा ज्योतिष धीरे धीरे आ जाएगा। अब देखिए, ये कुंडली है हमारी, <clears throat> ऐसे बन के आएगी आपकी कुंडली। तो इस कुंडली में ये खाने हैं, ये जो खाना होता है जो सबसे ऊपर है इसको लग्न बोलते हैं, लग्न बोलते हैं इस खाने को। ये पहला खाना है, ये बीच वाला जो खाना है, देखो इसके इधर भी एक खाना है, इसके उधर भी एक खाना है। ये जो है ये पहला खाना है, इसको पहला भाव बोलते हैं, प्रथम भाव कह सकते हैं आप इसको। यहाँ पर ये जो मैंने एक नंबर लिखा है ये बता रहा है कि ये पहला खाना है, ये पहला भाव है। पर आपकी कुंडली में यहाँ पर कोई और नंबर लिखा हो सकता है, आपकी कुंडली में यहाँ पर कोई और नंबर लिखा हो सकता है। और बाय चांस जैसे आपकी कुंडली में चार नंबर लिखा है यहाँ पर, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये चौथा खाना है, ये चौथा भाव है, ये फिर भी पहला ही भाव है। तो आपको फिलहाल यही याद रखना है कि ये पहला भाव है, नंबर इसमें कुछ भी लिखा हो। यहाँ जो नंबर है वो दिखाता है भाव को नहीं, वह दिखाता है आपकी राशि कौन सी है। हमारे बारह राशियां हैं, बारह राशियां हैं, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, आ, कन्या के बाद तुला, फिर वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। तो एक एक ये जो बारह राशियां हैं नंबर से हैं। तो पहली जो राशि है उसे मेष कहते हैं और उसको एक नंबर से दिखाते हैं हम लोग। ठीक इसी तरह दूसरी जो राशि है उसको हम वृषभ कहते हैं और उसको हम दो नंबर से दिखाते हैं, दो नंबर से। इसी तरह जो तीसरी राशि है वो मिथुन है और उसको हम तीन नंबर से दिखाते हैं। चौथी राशि है वो कर्क है और उसको हम चार नंबर से दिखाते हैं। पांचवी राशि जो है वो सिंह है और उसको हम पांच नंबर से दिखाते हैं। छठी राशि जो है वो कन्या है और उसको हम छह नंबर से दिखाते हैं। सातवीं राशि जो है वो तुला है और उसको हम सा, सात नंबर से दिखाते हैं। इस शुरू में जिनको आता है उनके लिए तो बहुत आसान है और जिनको नहीं आता है वो इसको समझेंगे तो ये बहुत आसान है फिर। और आठवीं जो राशि है वो वृश्चिक है, स्कॉर्पियो है, उसको आठ नंबर से दिखाते हैं। तो ये जो आठ नंबर यहाँ पर राशि दिखा रहा है, इसको आठ नंबर कहीं लिखा है तो इसका मतलब वो दिखा रहा है कि वहां पर वृश्चिक राशि है। नौ नंबर जो है वो नौवीं राशि है काल पुरुष की और उसको नौ नंबर से दिखाते हैं और वो धनु है। नौवीं राशि कौन सी है हमारी? धनु राशि है। दसवीं राशि जो है वो मकर है। मकर जो है वो दसवीं राशि है, उसे दस नंबर से दिखाते हैं। दस नंबर से, ये दस नंबर कहीं भी होगा उसका मतलब है कि वहां पर मकर राशि है। ग्यारहवीं जो राशि है वो हमारी कुंभ है और उसको ग्यारह नंबर से दिखाते हैं। जहां भी ग्यारह नंबर लिखा है इसका मतलब है वहां पर कुंभ राशि है। और जो लास्ट राशि है वो है मीन और उसको बारह में नंबर से दिखाते हैं। तो जहां पर बारह लिखा होगा कुंडली में इसका मतलब है वहां पर जो राशि है वो बारहवीं राशि है जो मीन राशि है। तो ये तो हुई राशियां, जो बारह राशियां हैं वो एक एक उनका अलग अलग नंबर है। जैसे कि वृश्चिक का आठवां नंबर है, तुला का सातवां नंबर है। इस तरह से जो मैंने बारह ही है, ज़्यादा नहीं है, तो आप उन्हें आराम से याद कर सकते हैं एक बार, और उसके बाद फिर प्रैक्टिस हो जाएगी तो याद करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये आपका पहला घर है। अब यहाँ पर चार नंबर लिखा है तो इसका मतलब हुआ कि पहले घर में चौथी राशि है और चौथी राशि कर्क होती है। तो अगर ये पहला घर है तो इसके बाद जो दूसरा घर है वो ये है। अब दूसरा घर ये है, पहला घर ये है, तो पहले घर के बाद दूसरा घर, पहले घर में चौथी राशि है तो दूसरे घर में आएगी पांचवी राशि, पांचवी राशि आएगी यहाँ पर। तो यहाँ पर हम पांचवी राशि लिख देते हैं, ये पांचवी राशि आ गई। पांचवी राशि सिंह होती है। अब दूसरा घर ये हुआ, पहला ये, दूसरा ये, उसके बाद ये जो घर हुआ ये हुआ तीस। दूसरे घर में अगर पांचवी राशि है तो तीसरे घर में छठी राशि आ जाएगी, कन्या राशि आ गई यहाँ पर। इसी तरह से ये पहला घर, ये दूसरा घर, ये तीसरा घर, ये चौथा घर। अब चौथे घर में कौन सी राशि आएगी? चौथे घर में कौन सी राशि आएगी? अगर तीसरे घर में छठी राशि है तो चौथे घर में तो सातवीं राशि आएगी, मतलब कि तुला राशि आएगी। तो ये तुला राशि आ गई यहाँ पर, ये चौथा घर हुआ। इसके बाद ये है पांचवा घर। पहले घर में चौथी राशि, दूसरे घर में पांचवी, तीसरे में छठी, चौथे में सातवीं, तो पांचवें में आ जाएगी आठवीं राशि। आठवीं राशि होती है वृश्चिक, तो पांचवें घर में आ गई आठवीं राशि। ये पांचवा घर है। इसके बाद ये है छठा घर, छठा। अगर पांचवें में आठवीं राशि है तो छठे में आएगी नौवीं राशि, मतलब कि धनु राशि आ गई। अगर छठे घर में नौवीं राशि है तो सातवां घर ये हुआ। देखिए पहला घर, दूसरा घर, तीसरा घर, चौथा घर, पांचवा घर, छठा घर, सातवां घर। सातवें घर में कौन सी राशि आएगी? सातवें घर में आएगी नौ से अगली, मतलब कि दसवीं राशि, मतलब कि मकर। इसके बाद ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सातवां, और इसके बाद ये हो गया आठवां आपका घर। तो आठवें घर में आ जाएगी आपकी दसवें से अगली, दसवें से अगली हुई हमारी ग्यारहवीं राशि। तो ग्यारहवीं राशि यहां लिख देते हैं, ये आ गई हमारी ग्यारहवीं राशि कुंभ। तो यहां से ये पहला घर, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सातवां, ये आठवां, और ये हो जाएगा आपका नौवां घर। नौवें घर में राशि आएगी कौन सी? अगर आठवें घर में है ग्यारहवीं राशि तो नौवें में घर में आएगी बारहवीं राशि। तो यहां लिख देंगे हम बारह, बारह आ गया यहां पर। ये नौवां घर आया, ये पहला घर, ये दूसरा घर, ये तीसरा घर, ये चौथा घर, ये पांचवा घर, ये छठा घर, ये सातवां घर, ये आठवां घर, ये नौवां घर। और नौवें घर के बाद ये कौन सा घर होगा? ये होगा दसवां घर। अब यहाँ राशि कौन सी आए भाई? बारह बारह राशियां होती हैं, बारह की बारह तो हमारी पूरी हो चुकी हैं, तो बारह के बाद फिर से राशियां रिपीट होंगी, तो बारह के बाद फिर से आ जाएगी पहली राशि मेष। ये दसवें घर में आ गई हमारी पहली राशि आ गई दसवें घर में। तो ग्यारहवें में कौन सी आएगी? पहली के बाद दूसरी, ये दसवां घर है, इसके बाद ये ग्यारहवां घर है, तो इसमें कौन सी आएगी आपकी? दूसरी राशि आ जाएगी। ग्यारहवें घर में दूसरी राशि है, दूसरी राशि वृषभ होती है, तो ग्यारहवें घर में दूसरी राशि वृषभ है। अब ग्यारहवें घर के बाद ये जो घर है, ऑफ कोर्स बारहवां घर आएगा, ग्यारहवें के बाद बारहवां, और राशि कौन सी आएगी? अगर ग्यारहवें में हमारे पास दूसरी राशि वृषभ है तो बारहवें में आ जाएगी तीसरी राशि। तो यहां पर लिख देंगे हम तीसरी, और तीसरी राशि होती है हमारी मिथुन। तीसरी राशि होती है हमारी मिथुन। तो ये आया हमारा। तो आप आपको समझ में आ गया होगा थोड़ा थोड़ा, और प्रैक्टिस करेंगे तो ऑफ कोर्स आपको पूरा अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से हमने इसको बनाया। तो यहाँ पर मेन बात यही है कि ये पहला घर है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सातवां, ये आठवां, ये नौवां, ये दसवां, ये ग्यारहवां, ये बारहवां। ये घर हमेशा ऐसे ही रहते हैं। ये हमेशा पहला ही घर है। पहले घर के इधर जो है ये वाला, ये हमेशा बारहवां घर रहेगा। पहले घर के बाद ये दूसरा घर रहेगा। तो इस तरह से चलते हैं। ये पहला है तो उधर से इधर चले, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां। और नंबर जो लिखे हुए हैं वो लिखे हुए हैं राशि के, वो राशि है। घर तो ऐसे ही रहने हैं। अब ये आई यहाँ पर कैसे? क्योंकि ये लग्न है। जब आप पैदा होते हैं उस समय पूर्व दिशा में जो भी राशि उदित हो रही होगी वही यहाँ पे आ जाएगी पहले घर में। अगर उस समय आपके में आ, कर्क राशि उदित हो रही थी तो यहाँ पे आ गया आपका चार, चार नंबर आ गया। तो चार आ गया, तो उसके बाद पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, ये तो अपने आप आ गए। पहला पता होना चाहिए। वो कैसे पता लगेगा? जब व्यक्ति पैदा होता है उस समय जो राशि उदित हो रही होती है वो यहाँ पर लिख दी जाती है। अगर आप पैदा हुए और उस टाइम आपकी सिंह राशि उदित हो रही है बाय चांस, तो क्या होगा, फिर पांचवा नंबर आपका यहाँ पर आ जाएगा। अगर आप पैदा हुए उस समय दसवीं राशि उदित हो रही है, हम ऐसे मान लेते हैं, तो दसवां नंबर आ जाएगा यहाँ पर मकर। फिर दसवां अगर पहले में आएगा तो दूसरे में आ जाएगा आपका ग्यारहवीं राशि मतलब कुंभ, तीसरे में आ जाएगी आपकी मीन मतलब कि बारहवीं राशि, और चौथे में आ जाएगी फिर से बारह के बाद एक, तो फिर से शुरू होता है, बारह तक जाता है उसके बाद शुरू होता है। तो ये हम आ, बता रहे हैं उनके लिए जिन लोगों को अभी सिर्फ सीखना है, थोड़ा थोड़ा सीखना है। तो इस तरह से हमारा ये चार्ट दिखाई देता है। इसमें एक खास बात ये है कि ये जो मैंने बताया है ये सिर्फ शुरुआत के लिए है, शुरुआत के लिए। बाद में उसके हर जगह कई सारे रूल होते हैं, कई बार एक ही राशि दो दो घर में आ जाती है, चलित चार्ट होता है, तो वो सब चीज़ें बाद में बात करेंगे धीरे धीरे। पहले आपने इतना समझ लिया कि ये बारह घर हैं, उनमें बारह राशियां हैं, राशियां बदलती रहती हैं, घर ऐसे ही रहता है। पूर्व में वो राशि आती है यहाँ पर ईस्ट में जो जन्म के समय उदित हो रही होती है। उसके बाद ये जो राशियां हैं वो ऐसे घूम रही होती हैं, ऐसे इस डायरेक्शन में, ईस्ट से साउथ वेस्ट ऐसे करके। जैसे कि आप सूर्य, अगर आप सुबह उठे हैं, किसी का जन्म सुबह हुआ है, तो आप पाएंगे कि सूर्य यहाँ पर है छह बजे करीब, मैं थोड़ा आइडिया से बता रहा हूँ। आठ बजे वो सूर्य वो यहाँ पर पहुंच जाएगा, मतलब कि यहाँ वाली जो राशि है वो यहाँ पहुंच जाएगी। सूर्य तो मेष में ही है, बाई चांस अगर मेष में है तो मेष में ही रहेंगे, पर वो राशि यहाँ आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी। उसके बाद आठ बजे यहाँ आ गई, दस बजे सूर्य यहाँ पहुंच जाएंगे। उसके बाद बारह बजे, दिन के बारह बजे सूर्य यहाँ पहुंच जाएंगे, मतलब कि वो राशि ऐसे खिसकती चली जा रही है, हर दो घंटे बाद यहाँ पर पहुंच जाएंगे। दो बजे जो सूर्य है वो नौवें घर में आ जाएंगे करीब करीब। फिर चार बजे वो आठवें घर में आ जाएंगे और शाम को सूर्य यहाँ आ जाएंगे। तो आप सूर्य को देख के आइडिया लगा सकते हैं कि भाई अगर सूर्य सातवें घर में दिखा रहा है तो व्यक्ति का जन्म शाम के आसपास हुआ है। फिर शाम के बाद आठ बजे, छह बजे तो यहाँ पर थे, रात के आठ बजे आपके या शाम के आठ बजे सूर्य यहाँ आएंगे और दस ग्यारह बजे के करीब यहाँ पर और बारह बजे करीब यहाँ आ जाएंगे चौथे घर में। तो अगर किसी के यहाँ पर सूर्य है तो आप समझ जाइए कि भाई व्यक्ति का रात को जन्म हुआ है। अब एक खास बात है कि भाई बारह बजे रात को यहाँ सूर्य सूर्य तो कहीं होता ही नहीं है, रात में दिखता तो है नहीं। हाँ, ये जो हिस्सा है वो जमीन के नीचे वाला है, सूर्य नीचे होते हैं, एकदम अपोजिट पोजीशन में नीचे होते हैं। तो यहाँ पर जो ग्रह होते हैं वो हॉरिजन के नीचे होते हैं और पहले घर से और यहाँ तक इस साइड के जो ग्रह हैं वो ऊपर होते हैं। तो अगर किसी का रात में जन्म हुआ है तो यहाँ पर होगा। यहाँ पे जो प्लैनेट्स हैं वो पृथ्वी के नीचे होते हैं। खैर उससे आपका ज़्यादा इम्पोर्टेंस बाद में आएगी, फिलहाल आपको इतना समझ में आ गया कि हाँ सूर्य ऐसे चलता है, ऐसे इधर से इधर से ऐसे चलता रहता है वो दिन में। उससे एक आइडिया हो सकता है किस किस आ, समय व्यक्ति पैदा हुआ है। राशियां भी ऐसे ही चलती हैं, राशियां भी इस तरह से ही चलती हैं। मतलब कि अगर यहाँ पर कर्क राशि यहाँ पर है सुबह अगर, तो दो घंटे बाद वो कर्क राशि यहाँ आ जाएगी। कर्क राशि अगर यहाँ आ जाएगी तो कर्क राशि से जो पहली राशि है यहाँ पर मिथुन आ जाएगी। उसके बाद ये कर्क राशि जो है यहाँ आएगी ग्यारहवें भाव में, तो मिथुन यहाँ पर आएगी, यहाँ पर वृषभ आ जाएगी। इस तरह से घूमती रहेगी, यानी कि यहाँ का जो लग्न है हर दो घंटे बाद बदलता रहेगा अराउंड। तो ये थोड़ा सा आइडिया हुआ आपका कुंडली के बारे में। इसी बात को आप रिपीट कीजिए, शुरू में हर चीज़ को रिपीट करना होता है ताकि वो मंत्रवत हो जाए, बुद्धवत हो जाए। उसके बाद उसके अंदर से ज्ञान निकल के आता है, गुरु निकल के आता है। तो रट्टा मारने में कोई बुराई नहीं है, मंत्रवत हो जाना जरूरी है, क्योंकि अगर पूरा याद ना हुआ तो उसका जो अर्थ समझ के आएगा वो भी हो सकता है कि पूरा ना हो। तो पहले ढंग से आपकी कोई समझ में आ जाए तो इसके बाद फिर दूसरे स्टेप पे जाएंगे कि भाई क्या होता है, ये इन घरों में जो अंतर है, ये जो घर हैं इनको केंद्र स्थान कहते हैं, तो इसका क्या मतलब है। पहले, चौथे, सातवें और दसवें को केंद्र स्थान कहते हैं। पांचवें, नौवें को त्रिकोण बोलते हैं। पहला जो घर है ये त्रिकोण भी है और केंद्र भी है। तो ये बातें हम थोड़ा बाद में करेंगे, पर थोड़ा सा आपको आइडिया दिया मैंने। इसके बाद मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपकी कोई सलाह है या कुछ मैं गलत बोल रहा हूँ या तेज बोल रहा हूँ, जो भी है उसको आप दीजिएगा ज़रूर। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि दूसरे लोग सीख पाएँ। और मेरी इच्छा है कि ज्योतिष को सभी लोग जान पाएँ, सभी लोग जान पाएँ और खुद ही अपनी कुंडली देख पाएँ। और वैसे भी हमारी धरोहर है और हमें इसको जानना चाहिए। उन लोगों को जिनको ये बोरिंग लगा हो तो मैं उनसे क्षमा चाहूँगा, ये सिर्फ उनके लिए था जिनको अभी देखना नहीं आता। तो कृपया अपना प्रेम रखें और हमारे साथ रहें। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।